हेलो फ्रेंड्स आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही अमेजिंग चाइनिज ड्रामा लेकर आई हूँ ड्रामा के स्टार्टिंग में हमें कुछ कार्स को दिखाय जाता है जिन में से एक रिचेश्ट बूड़ा आदमी निकल कर बहार आता है जो कि मिस्टर तियान है व भी वहाँ पर मिस्टर त्यान का असिस्टेंट आकर कहता है बॉस यह खबर आपके बेटे के बारे में यह सुनकर मिस्च के बहुत कुष हो जाते है अगले सींड में मेरे लिड यू फैन को हाँ मैं बहुत जल्दी किंकिंग को ले आऊंगा फिर उसकी मॉम बोली ठीक है जल्दी करो तुमारे सारे रिलेटिवस और फ्रेंड्स पहुँच चुके हैं वो लोग ब्राइड को देखने के इंतिजार कर रहे हैं तभी यूफैन अपनी मदर इनलो के पास जाकर कहता है मॉ मैं डेफिनेटली किंकिंग को बहुत खुश रखूंगा तभी उसकी मदर इनलो हसते वे बूली फिर ठीक है तुम जाओ ये कहकर वो साइड हो जाती है तभी यूफैन देखता है कि सीडियो पर वाइन की बोतल्स रखी हुई थी फिर उसकी मदर इनलो कहने लगी अगर वामिटिंग में होने लगती है उसका फ्रेंड चियान उसे रोकने की कोसिस करता है लेकिन यूफैन उसकी बात नहीं सुनता और फिर से वाइन पीना सुरू कर देता है जिसकी वज़े से उसकी हालत भी खराब होती जा रही थी अब बाइए तब ही जियान उसके पास हाकर उसके हाथ से वाइन चीन लेता है और फिर उसकी मदर इनलो से कहता है यूफैन और नहीं पी सकता क्यों ना हम इसे स्कीप कर देते हैं तो मदर इनलो कहती है वो मेरी बेटी से शादी कर रहा है मैं उसकी मॉम हूँ तो ये सब मैं डिसाइड करूँगी तब ही चियान बोला लेकिन एक लेमिट होनी चाहिए यहाँ पर तो अभी बहुत सारी वाइन्स बांकी है इस पर मदर इनलो बोली ठीक है फिर उसे एक बोल के 700 डॉलर्स पे करने होंगे ये सुनकर वो दोनों शौक डो जाते हैं फिर मदर इनलो कहने लगी अगर तुम इतने पैसे पे कर सकते हो तो तुमें इट्रिंक्स पीने की कोई जरूरत नहीं तब ही चियान यूफेन से कहता है यहाँ पर तो अभी भी 12 बोल्स बांकी है इसका मतलब तुमें 4200 डॉलर्स पे करने होंगे तब ही मदर इनलो कहती है चलो मैं तुमें दो आप्शन्स देती हूँ या तो तुम इन वाइन्स को पी जाओ या फिर पैसे दे दो लेकिन यूफेन के पास इतने पैसे नहीं थे तब ही चियान उससे कहता है अगर तुमने सारी बोतुस पीली तो तुम मर भी सकते हो फिर यूफेन एक एनवलप में अपना क्रेडिट कार डाल कर अपने मदर इनलो को दे देता है जिसे लेते हुए उसकी मदर इनलो कहती है चलो तुमने टेस्ट पास कर लिया है अब अंदर चलते ही हम मिस्टर तियान के असिस्टेंट को देखते है जो अपनी बेटी लीजवी के साथ थे तब ही एक आदमी उससे कहता है कि मुझे खबर मिली है कि आज यंग मास्टर यूफेन की शादी है ये सुनते ही असिस्टेंट अपने बॉस को कॉल करके कहता है यंग मास्टर आज शादी करने जा रहे है तो बॉस कहता है ये मामला तुम मुझ पर छोड़ दो लेकिन ये याद रखना कि शैंतियान के बेटे की वेटिंग बहुत धूमदाम से होनी जाई है इसके बाद असिस्टेंट अपनी बेटी लीजुई से कहता है तीन दिन में हमें एक पार्टी अरेंज करनी है जिसमें यंग मास्टर को इंटर्यूस करवाया जाएगा और हमें उनके लिए ग्रेंड वैडिंग भी और्गनाईज करनी है वहीं दूसरी और हम यूफेन को देखते हैं जो किंकिंग को लेने के लिए जैसे ही अंदर जाता है तो सामने किंकिंग की दो फ्रेंड्स उसका रास्ता रोक लीती है यूफेन उन दोनों को पैसो का एनवलप दे देता है लेकिन तभी उनमें से एक लड़की बूली ये काफी नहीं है इंसान अगर किसी को हासिल करना चाता है तो उसके लिए वो जितना भी करे कम है तभी किंकिंग का भाई कहता है तुम्हें मेरी सिस्टर के लिए अपनी सिंसियरिटी को प्रूफ करना होगा इस पर यूफेन हस्ते वे बूला ठीक है बताओ तुम लोग मुझसे और क्या चाते हो इस पर मदर इन लो कहती है तुम्हें हमें डोर ओपनिंग गिफ्ट में 14,000 डॉलर्स देने होगे यूफेन शॉक ढोकर कहता है क्या आपने पहले मुझसे ऐसी कोई बात नहीं की थी फिर अचनक से मैं इतना सारा माउंट कहां से लाऊंगा इस पर मदर इन लो कहती है मुझे इस बात से फर्क नहीं पड़ता कि तुम पैसे कहां से लाऊगे लेकिन अगर तुमने पैसे नहीं दिये तो तुम दरवाजे से अंदर नहीं जा सकते तब ही चियान गुसे में कहता है आप लोगी कैसी बाते कर रहे हैं हम लोग आपको पहले 2200 डॉलर दे चुके हैं और अब तुम लोग फिर से 14000 डॉलर मांग रहे हो ये शादी रहने ही देते हैं तब ही यूफेन के पास उसकी मॉम का मैसेज आता है कि हम लोग तुमारा इंतजार कर रहे हैं तब ही चियान गुसे में अपना कोट उतार का फेक देता है और उससे कहने लगा तुम्हें इशादी नहीं करनी चाहिए क्योंकि ये लोग तुमें बुली कर रहे हैं और इनको तुम एक चलती फिरती कैश मशीन नजार आ रहे हो लेकिन यूफेन उससे कहता है मुझे ये बताओ क्या तुमारे पास पैसे हैं तो चियान कहने लगा क्या तुम पागल हो गयो ये लोग तुमें फसानी की कोशिज कर रहे हैं तब ही यूफेन बुला एक घंटे में शादी स्टार्ट होने वाली है मॉम और सभी गैस्ट होटल में मेरा और किंकिंग का वेट कर रहे हैं तब ही चियान कहता है मेरे पास सिर्फ 400 डॉलर्स बचे हैं जो मैंने तुमारे बैंक में ट्रांसफर कर दिया है इसके बाद वो अपनी मदर इनलों से बुला ये देखिए मेरे पास सिर्फ 700 डॉलर्स है क्या इतने काफी नहीं है तो किंकिंग का भाई कहता है अगर एक पैनी भी कम हुई तो हम इसे एकसेप्ट नहीं करेंगे इस पर यूफेन बोला मॉम पहले आप अमारी शादी होने दीजिए शादी के बाद मैं आपको बागी का आमाउंट भी देदुगा किंकिंग के एक फ्रेंड शूइू उसे अपना क्रेडिट कार्ड देते हुए कहती है तुम बागी के पैसे इसमें से दे सकते हो लेकिन यूफेन कहता है नहीं सूयू मैं तुमारे पैसे नहीं ले सकता तो सूयू कहती है चीजे इस पॉइंट पर आ चुकी है कि तुमें पैसे लेने होंगे और मैं विश्च करती हूँ कि किंकिंग और तुमारे शादी के बाद तुम हमेशे खुश रहूँ फिर यूफेन उसे थैंक्स कहता है इसके बाद वो अपने मदर इनलो को क्रेडिट कार्ड देते वे बोला मॉम आप इसे एक्सेप्ट करो किंकिंग का भाई तुरंत वो क्रेडिट कार्ड ले लेता है और फिर उसकी मदर इनलो से प्यार से कहने लगी बेटा मैं तुमारे लिए चीजों को मुश्किल नहीं बनाना चाती मुझे बस यह कंफर्म करना था कि किंकिंग जिससे शादी कर रही है वो उसे हमेशा खुश रखेगा तो अब तुम अंदर जा सकते हो इसके बाद यूफेन बहुत खुश हो कर किंकिंग के रूम में जाता है और फिर उसे फ्लावर्स देते वे बोला मैं तुम्हें लेने के लिए आ गया किंकिंग जैसे फ्लावर्स लेने लगती है तभी उसकी फ्रेंड उसे रोक कर बोली क्या इतना काफी है ये कहकर वो किंकिंग को फिर से फ्लावर्स देने लगता है लेकिन यूफेन की मदर इनलो उसे फिर से रोक कर बोली एक आखरी शर्थ रह गई है ये कहकर वो अपने बेटे से एक पेपर मंगवा दिया और यूफेन से कहती है तुम्हें इस पेपर्स पर लिखी सबी कंडिशन को मानना होगा उसके बाद ही तुम किंकिंग को यहां से ले जा सकते हो इसके बाद वो शर्थ पढ़कर सुनाने लगती है पहली शर्थ यह है कि शादी के बाद तुम्हें जितने भी इंकम मिलेगी तुम वो सारे पैसे लाकर किंकिंग को दोगे फिर वो डिसाइड करेगी कि तुम्हें मंतली कितने पैसे देने है दूसरी शर्थ यह है कि तुम सारी लड़कियों से अपना कॉंटेक्ट खतम कर दोगे और तुम्हारी जितने भी प्रॉपर्टी है वो शादी के बाद तुम्हारे और किंकिंग के नाम पर होगी बच्चों के सरनेम भी उसकी मदर के नाम पर एड़ होगे इस तरह करते हैं वो साथवी कंडिशन पर आ जाती है और कहती हैं तुम्हें शादी के बाद घर के सारे काम करने होगे और हमेशे किंकिंग के नजरों के सामने रहना होगा लाश्ट कंडिशन यह है कि तुम शादी के बाद अपने पैरेंट्स के साथ नहीं रहोगे ये सुनकर यूफेन शॉक्ड हो जाता है फिर उसकी मदर इनलो कहने लगी अगर तुम इन कंडिशन को नहीं मानोगे तो मेरी बेटी के पास ये राइट होगा कि वो तुमें घर से निकाल दे और डिवास के बाद तुमें मुआवजे के रूप में 17 लाग डॉलर्स देने होंगे वो भी एक साल के अंदर क्या तुम ये सब एकसेप्ट करते हो तुम ही हो जो तकलिफ में हो ये कार ये घर सब कुछ मेरी फैमली ने तुमें पे किया है तो लियू भी चिलाते हुए बूली हमने तुम ही सब खरीदने के लिए फोर्स नहीं किया था अगर तुम चाहो तो तुम ये वैडिंग कैंसल भी कर सकते हो फिर उसकी mother-in-law बोली, क्या तुम इन सभी conditions को accept करते हो, तो लियू किनकिन से कहती है, यूफेन अभी hesitate हो रहा है, किनकिन तुम एक बार फिर से इसके बारे में सोच लेना चाहिए, क्योंकि तुम इससे better deserve करती हो, तो यूफेन गुस्से में उससे कहता है, अपनी बक्वास पन करो, तो लियू उसके पास जाकर बूली, तुम शादी करने जा रहे हो और फिर भी इतना hesitate हो रहे हो, एक बार अपने आपको देखो, क्या तुम ये deserve करते हो, ये सुनकर वो उसे एक slap मार देता है, तो लियू गुस्से में कहती है, तुमारी हिम्मत कैसी हो, मुझे थप किनकिन कहती है, तुम मैं अभी भी हिम्मत है, कि तुम मु usu से कुछन पूर पूछॉ, इस पर किनकिन कहने लगी, यू फें तुम बद चुके हो, तुम पहले बिल्कुल भी ऐसे नहीं थे, पहले मैं तुम से जो भी कहती थी तुम मान जाते थे, लेकिन आज तो हमारी जदब परेशान हो जाता है और ना चाहते वे वो किंकिन को सौरी बोलता है लेकिन किंकिन कहने लगी ऐसे नहीं तुम्हें अपने घुटनों पर बैठ कर मुझसे माफ़ी मांगनी होगी अगर तुम मुझसे प्यार करते हो तो अपनी सिंसियर्टी दिखाओ ये सुनकर वो उ पर बैठ करते हो और अब तुम मेरे लिए शर्टे भी एकसेप्ट नहीं कर सकते तो यूफें कहता है मैं बाकी सारी शर्टे मानने के लिए तैयार हूँ मैं अपनी सारी सेलरी तुम्हें दूंगा तुमारे अलावा किसी और लड़की के साथ कॉंटेक्ट नहीं यहां तक कि अपनी सारी सेविंग्स भी स्पैंट कर दी अगर वो मेरे साथ नहीं रही तो उनके पास रहने के लिए कोई जगे नहीं होगी किंग कहती है मुझे कुछ नहीं पता लेकिन तुमारी माम हमारे साथ नहीं रह सकती फिर यूफें चिलाते वे बूला किंग किंग तुमारी माम के पास अगर रहने के लिए घर नहीं है तो तुमारी माम और भाई को महंगे महंगे वेडिंग गिफ्ट भी दिये तुमारी मॉम ने मुझे पैसे मांगे मैंने बल्कुल कंप्लेन नहीं की लेकिन मैं भी एक इंसान हूँ मैं इतना हाड़ वर्क करता हूँ क् किंकिंग की माम उससे कहती है मैंने अपनी बेटी को बहुत प्यार से पाला है तो मैं तुम्हें उसे बुली नहीं करने दूगी फिर किंकिंग उससे शादी करने के लिए मना कर देती है ये सुनकर यूफेंच चिलाते वे कहता है ठीक अगर तुम यही चाती है तो मुझे भी तुमसे शादी नहीं करनी तुम्हारे घरवालों को लगता है कि मैं तुम्हारे लायक नहीं हूं लेकिन एक चीज तुम्हें बता दू मेरे सपोर्ट के बिना तुम कुछ भी नहीं हो तो किंकिंग उससे में कहती है तुम इस दुन्या के सबसे फेलियर परसन हो तुम तो अपनी फैमिली को भी सपोर्ट नहीं कर सकते यह कहकर वो वैडिंग रिंग उसके उपर फेक देती है तुम्हारा जिसे लड़का जिसकी सैलरी से 500 डॉलर है वो मेरा हस्बेंड होना डिजर्व नहीं करता तब ही यूफन किंकिंग की फ्रेंड शूयू से कहता है सूयू फिर वो यूफन से कहता है तुमने मेरी बेहन के 5 साल बरबाद किया है तो तुम्हें मौावजे में 70,000 डॉलर देने होंगे यूफन उसे किक मार कर नीचे गिरा देता है तो किंकिंग उससे बोली तुम्हारी हिम्मत कैसी है मेरे भाई को हिट करने की अभी के अभी उससे म माफی मागो यूफन कहता है गलती उसकी है तो मैं माफی नहीं माँगूंगा किंकिंग उसे इसलैप मारने वाली होती है यूफन उसका हाथ पकड़ कर बोला पहले मैंने तुम्हें बरितास्त कर लिया था क्योंकि मैं तुमसें प्यार करता था लेकिन अब तुम मुझे टा अनौसमेंट होती है कि बटलर जियांग है आने वाले हैं ये सुनकर किंकिंग का भाई बोला बटलर जियांग ये तो यू फैमली से हैं जिनकी एक मल्टी नेशनल कंपनी है फिर उसकी मॉम बोली लेकिन इतने वैल्दी लोग हमारी फैमली में क्यों आ रहे हैं तब ही बटलर जियांग वाँ आ जाता है और उनके सामने सर जुकाता है ये देखकर पूरी फैमली बहुत खुश हो जाती है फिर जियांग कहता है ये शादी इतने सिंपल तरीके से कैसे हो सकती है ये त्यान ग्रूप की सेलिबरेटी पार्टी का इन्विटेशन है वहां हम आपकी और य किन से बहुत प्यार करते थे इसलिए मैंने तुमसे बस साइलेंट लाउ किया मैंने कभी एक्सपेक्ट भी नहीं किया था कि मैं तुमारे सामने कभी अपनी फिलिंग से एक्सप्रेस करूंगी ये फैन मैं तुमसे प्यार करती हूँ ये कहकर वह उसे किस कर देती है फिर उ सीन में वो दोनों अपना marriage certificate ले लेते हैं तब यूफेन कहता है तुमने इन सब चीजों के बारे में एक बार सोचतो लिया ना तो इस पर सुयू बोली हमने marriage certificate ले लिया है क्या तुम अभी भी अपना mind change करना चाते हो तुम से शादी करना मेरी life का best decision है तो यूफेन कहता है मैं तुम्हें हमेशा खुस रखूँगा फिर सुयू बोली मैं घर आने से पहले अपने parents को बताना चाते हूं और कल में तुम्हें उनसे मिलवाने भी लेकर जाओंगी फिर वो उसे अपना car देते वे कहती है इसका password तुमारी birth date है तुम खाली हाथ मताना ये कहकर वो अपने घ पांश्ट में आपके father को कुछ enemies ने किड्नेप कर लिया था इसलिए उन्होंने मुझे आपको एक गरीब family में छोड़ने के लिए कहा लेकिन उन्होंने आपके साथ एक locket छोड़ा था फिर बटलर जियांग उसे ऐसा ही necklace निकाल कर देता है वो necklace you fan के necklace से match कर रहा था और उस इस बात की फिकर ना करें मैंने पहली सब कुछ prepare करवा दिया है यह मेरी डॉटर है लीजुई जो abroad से study करके वापस आई है यह आज से आपकी personal assistant होगी और आपकी सारी difficulties को solve करने में आपकी help करेगी फिर लीजुई उसके साथ handshake करती है तो you fan थोड़ा सा हाथ टच करके हटा लेता है फिर बटलर कहता है बॉस ने आपके लिए ग्रेंड वैडिंग में और इसलिए हम आपको त्यान ग्रूप में वापस ले जाकर chairman बनाना चाते हैं तीन दिन बाद हम आपकी असली आइडेंटिटी रिवील करेंगे और साथ ही आपकी वैडिंग को भी celebrate करेंगे यू यूफैन बोला हमारी engagement cancel हो गई थी इस पर बटलर कहता है तो क्या आप चाते हैं कि मैं invitation वापस लेकर आँ यूफैन बोला नहीं उन्हें पार्टी अटेंड करने दू उसे हमेशा से ये बात पसंद नहीं थी कि मैं एक गरीब family में पैदा हुआ हूँ और उसने कहा कि मैं उ business crisis को कम कर सके इस पर यूफैन बोला तो क्या मैं तियान ग्रूप को यूज करके उनकी help कर सकता हूँ बटलर कहता है हाँ मैं अभी उन्हें 15 करोड डॉलर का offer भेज़ दूगा यूफैन इसके लिए thanks कहता है और उससे बोला और मैं चाहता हूँ कि आप उनके लिए gift भी प् खुद कर लूँगा फिर ये जूई उसे फैमली के लिए लायावा gift देकर कहती है इसमें हजारों साल पुराने snow mountain है जो बहुत expensive है और ये वर्ड में सिर्फ एक ही है यूफैन उसे thanks कहे कर अंदर चला जाता है जब वो अंदर जाता है तो सूई के mom dad उसे देखकर खुश न जो काफी साल पहले यूफैमली ने खरीद लिया था फेक gift भीजने से पहले एक बार investigation तो कर लिया करू यूफैन बोला तुमसे किसने का कि ये fake है Mr. Lee कहता है तो क्या तुम ये कहना चाते हो कि इसे तुम्हें यूफैमली ने दिया है यूफैन कहता है हाँ फिर Mr. Lee कहने जाएगा यूफैन उसे रोकते वे बुला अगर तुमने इस लाल डोरी को खोला तो ये डिसापियर हो जाएगा क्या तुम इसे अफॉर्ड कर पाओगे तो Mr. Lee कहता है ऑफकॉर्स मैं इसे अफॉर्ड कर सकता हूँ क्योंकि ये fake है यूफैन बुला ठीक है फिर regret मत करना य ये सुनकर वो उस डोर को खोलने लगता है तब ही सुयू से रोक कर कहती है इस Snow Mountain को मैंने खरीदा है और इसलिए ये रियल है ये सुनकर Mr. Lee बोला तुम इसके लिए responsibility क्यों ले रही हो यूफैन तुमने अपनी ट्रिक्स में सुयू को भी सामिल कर लिया तब ही यूफैन सु रखा था इस Snow Mountain को तुमने को और ट्रिक यूज करके गायब किया लेकिन तुमारी ये ट्रिक्स यहां काम नहीं करेंगी खेर आज मैं यहां सु फैमली की बिजनस क्राइसिस में हेल्प करने आया हूँ Mr. Shoo क्या आपको पता है कि त्यान ग्रूप की ओनर्शिप चेंज हो ग गिफ्ट तुमारे दिएवे गिफ्ट से हजार गुना बैटर है तब ही लूफैन बूला मैं तुम पर हस रहा हूँ क्योंकि यह कॉंट्रेक्ट या मेरी गाइडेंस की वज़े से आया है और इसका तुमारे साथ कोई लेना देना नहीं Mr. Lee बूला तुमारी गाइडेंस वो बटलर जियांग के पास कॉल करता है और उससे तीन मिनट के अंदर सू फैमली में आने के लिए कहता है तब ली मिस्टर सू से कहता है अगर यह ऐसे यू फैमली का यंग मास्टर होने का प्रिटेंड करता रहा तो इसकी वज़े से आप भी प्रॉबलम में आ सकते हैं य यह कहकर वो गुसे में वहां से चला जाता है फिर उसके डैड उस पर एक फ्लावर पोर्ट फेकने वाले थे लेकिन शूई उन्हें रोक ले थी है फिर उसके डैड बोले शूई मैं तुमें बता रहा हूं कि तुम जल से जल उससे डिवास ले लो क्योंकि मैं तुमारी इस आएं आफ्टर और ली फैमिली का यू फैमिली के साथ बहुत अच्छे कनेक्शन से तभी बटलर जियांग वहां आता है तो ली उसे बताता है कि मैं ली फैमिली का यंग मास्टर हूं और फियू से बोला कल दियान ग्रूप एक पार्टी और्गनाइस कर रहा है तो मुझे आ लगा आपको ठैंक्स कहने की कोई जूरत नहीं है आफ्टर और हमारी फैमिली के बीच काफी अच्छा रिलेशन सिप है और मैं सुयू से काफी टाइम से प्यार करता हूं तो यह चोटा सा फेवर तो कुछ भी नहीं था खेर कर बटलर्स यांग मुझे यू फैमिली के सेम होना चाहिए यह सुनकर सुयू गुस्से में घर छोड़कर चली जाती है अगले सीन में यीजू यू फैन को लेकर एक सौपिंग शेंटर में आयोती है और उससे कहती है यह तियान ग्रूप का परसनल सौपिंग शेंटर है आपको आज़ात की पार्टी के लिए जो भी स्टोर में आना किसने अलाओ किया कहीं ऐसा तो नहीं कि तुम शौफ करके मेरी सिस्टर को वापस पाना चाते हो फिर किंकिंग कहती है यू फैन अब हम कभी साथ नहीं हो सकते इसलिए प्लीज मेरी आखों के सामने दुबारा मत आना इस पर यू फैन बोला तुम अपने आ तुमारे लिए नहीं है फिर वो गाडल को बलाकर उसे वहां से बाहार निकालने के लिए लेकिन रिचपरसन होने का दिखाव करके मुझे रिग्रेट फिल कर वाओंगे लेकिन यह आप कभी पॉसिबल नहीं है फिर उसका भाई कहने लगा वैसे तुमने ये जो एक्ट्रे सेलरी इससे कई गुने ज़्यादा है लेकिन तभी लीजवी उसे किक मार देती है तभी किंगिंग की मौम वहां पर स्टोर मैनेजर को बुला लेती है और उन दोनों को वहां से बाहर निकालने के लिए कहती है मैनेजर को कुछ समझ नहीं आ रहा था तभी उसकी मौम कहती है तुम जानते नहीं कि मैं कौन हूँ मेरी बेटी की शादी यू फैमली के यंग मास्टर से होने वाली है ये सुनकर मैनेजर उन दोनों को वहां से बाहर जाने के लिए कह देता है तो लीजवी मैनेजर से बूली तुम बिना कोई रिजन पूछे उनकी बात क्यों मान रहे हो तो मैनेजर कहता है क्योंकि उनका स्टेटस हाई है अगर तुमारी गलती ना भी हो तब भी तुम्हें उनसे माफ़ी मांगनी होगी तब लीजवी वहां के जनरल मैनेजर को कॉल करती है और उससे बूली तीन मिनट के अंदर यहां आओ वरना तुम अपनी जॉब खोदोग इस पर मैनेजर बोला डैरेक्टर आप यहां मैं तो बस इन दोनों लोगों को बहार निकाल रहा था जो यहां ट्रबल कर रहे थे यह सुनकर डैरेक्टर उसे एक थपड मारता है और फिर यूफेंस से सौरी बोलता है तब ही लीजवी उससे कह दिया तुमारे स्टाफ मास् की होने वाली वाइफ को परिशान किया है तब ही डायरेक्टर कहता है मैं तुम्हें लास्ट चांस देता हूं माफी मांगो वरना मैं तुम्हें फायर कर दूँगा तब ही किंकिंग कहने लगी यह तियान ग्रूप का परसनल शौपिंग सेंटर है तियान ग्रूप के सीओ क कि होने वाली वाइफ तुम्हारे सामने खड़ी है तो तुम्हारी हिम्मत कैसी मेरी बात नामानने की तो लीजवी उससे कह दिया क्या तुम्हें लगता है कि तुम यू फैमली के यंग मास्टर की वाइफ बनने के लायक हो तो किंकिंग कह दिया तुम मानो या ना मानो आज सेलेब्रीटी पार्टी के बाद सब जान जाएंगे क्योंकि वाँ मेरी और यू फैमली के यंग मास्टर की ग्रेंड वैडिंग होने वाली है इस पर लीजवी कहती है मैं भी आज रात का बहुत बेसबरी से इंतजार कर रही हूं लेकिन फिलाल के लिए तुम्हें आ से जाना होगा इसके बाद गार्ड उन तीनों को पकड़कर वहां से बाहर निकाल देते हैं फिर डायरेक्टर बोला हमारी वज़े से आप अनकमफर्टेबल हुए उसके लिए सौरी अगली सीन में किंग इंग का भा फ्लेस लड़की है ना कि मेरी बेटी की तरह है जिसे खुद मिस्टर यू लाइक करते हैं फिर उसका भाई बोला लेकिन हम इन दोनों से रिवेंच जरूर लेंगे उनकी हिम्मत कैसी हमें आसे बाहर निकालने की तो किंकिंग कहती है आज रात को जब सेलिब्रेटी पार्टी में आने के लायक नहीं है वरना हम उसको भी सब के सामने इंबरस करते इसके बाद हमें सेलिब्रेटी पार्टी का सीन दिखाय जाता है जहां पर किंकिंग अपनी फैमिली के साथ आई वी थी और वो तेनों पहली बार इतनी बड़ी पार्टी में आकर बहुत खु उसकी इस सब बाती सुनकर यू फैन बोला किंग पहले मैं पूरी तरह से अंदा हो गया था जो तीन साल तक तुम्हें लाइक करता रहा किंग किंग बोली अगर दस साल भी लाइक कर लेते तो क्या होता प्यार तो एक फूर की तरह होता है मेरे पास तुमसे भी बैटर इसकी है और वो खुद मेरी और यंग मास्टर के इंगेजमेंट को अनाउंस करेंगे अब बस तुम देखते जाओ मैं तुम्हारे सथ क्या करती हूँ इस पर यू फैन बोला मैं भी बेसबरी से सच सामने आने का इंतजार कर रहा हूं उसके बाद तुम्हारे पास पेन और रिग्रेट के अलावा कुछ नहीं बचेगा इसके बाद वहाँ पर मिस्टर ली भी आ जाता है और वो भी उनके साथ यू फैन की इंसल्ट करने लगता है इसके बाद हम ली जूई को देखते हैं जिसकी उस पार्टी में एंटे हो रही थी दूसी तब सभी लोग यू फैन लगता है यह ऐसे नहीं मानेगा इसके पैर तोड़कर इस यहां से बाहर निकालना पड़ेगा यह सुनकर यू फैन बोला मैं भी देखता हूं किसमें मुझे टच करने की हिम्मत है तब ही ली उससे बोला यू फैन तुमने बहुत एक्टिंग कर ली क्या तुम सच में अप पार्टी में नहीं आ सका लेकिन उसने इससे भेज दिया इस पर लीजवी कहती है किसी और के बारे में बोलने से पहले तुम अपना स्टेटस देखो तब ली कहने लगा मैं ली फैमिली का यंग मास्टर हूं और यू फैन बोला अब मैं तुम्हें करना चाहता हूं कि मैं फैमिली को सपोर्ट नहीं करूंगा और फ्योचर में भी तुमने इस तरह रूट भीयोग किया तो मैं ली फैमिली को लेक्टमा 혁 कर सकता हो ये सुनकर ली कहने लगा क्या तुम मेरी फैमिली को बेंक्रप्ट कर वाओंगे तब अपनी इसिस्टैंट में बढया है वर्पन लेकिन वहां कोई भी उसकी बातों पर एक ही नहीं कर रहा हुगी यहाँ तक की वो लोग बार बार उसकी इंसल्ट किये जा रहे थे और तभी वहांपर चैर मैं ली आ जाता है सब लोग ये देखकर शौक्ड हो जाते हैं कि यू फैन ने उन्हें कैसे यहां बुला लिया ले उनके पास जाकर बुला डैड आप यहां कैसे आए तो उसके डैड कहते हैं मुझे अभी बटलर्स यांग की तरफ से कॉल आया था उन्होंने कहा कि मिश्टर यू मुझसे मिलन कर रहा है और धंकी दे रहा है कि हमारी फैमली को डैश्ट्राय करवा देगा फिर वो यू फैन से कहता है तुमने कहा था ना कि तुम मेरे डैड के सामने मुझसे माफ़े मंगवाओगे लोग मेरे डैड आ चुके हैं अब तुमारा क्या प्लैन है क्या तुम अपनी मिस्ट से माफ़ी क्यों मांग रहे हैं तब उसके डैड उसे एक और सलैप मारते हैं और फिर उसे माफ़ी मांगने के लिए कहते हैं सब लोगी जानकर शौक्ट हो जाते हैं कि वो सचमें बटलर जियांग की बेटी है इसके बार लीजवी कहने लगी तुम्हारे बेटे ने कई बा बटलर जियांग ने बुलाए है ताकि हम यंग मास्टर का परसनली वेलकम कर सकें अगर तुमने कोई मिस्टेक की तो क्या तुम्हीं डर नहीं कि तुम्हारे डैर तुम्हें डाटेंगे वैसे भी यू फैमली है तुम सिर्फ उनकी एंपलोई हो इसके बाद हमें बटलर ज समझूगा कि तुम यू फैमली के अगैंस जा रही हो अगर तुम बटलर जियांग की बेटी नहीं हुई तो तुम्हें आज बहुत सफर करना पड़ेगा तब ही वहाँ पर बटलर जियांग के आने की अनौंसमेंट होती है तो चेर्मेन लियू उनके पास जाकर कहते हैं ब मुझे धमकी भी दीखिये ली फैमली को डैश्टर कर देगा तब ही सुयू बटलर जियांग से बूली आज जो भी हुआ उस सब में मेरी गलती है और मैं आपको जरूर एक्स्प्लेनेशन दूगा फिर वो सभी लोग उसे बोला आज जिसने भी यंग मास्टर की डिस्रिस् यंग मास्टर कैसे हो सकता है तो बटलर जियांग बोले क्या आपको मुझे पर शक है तब ही चेयरमैन ली अपने बेटे को थपड मारते हैं और उससे गुस्से में बोले यह सब तुमारी वज़े से हुआ है यंग मास्टर खुद हमारी आँकों के सामने खड़े थे क्या मंदे हो गए थे तुमारी वज़े से आज ली फैमली बरबाद होने वाली है यह कहकर वह उसे किक मार देते हैं और फिर यू फैन के पैरों में गिरकर बोले मेरी बेटे ने आपको उफेंड के उसके लिए माप से माफी चाता हूं ली फैमली पूरी दाय से आप पर डिपे तुम अपना स्टेटस देखो और बताओ कि क्या तुम मेरी वाइफ बनने के लायक हो इस पर किंकिंग कहती है नहीं यह इंपॉसिबल है यह पूर लड़का यू फैमली का यंग मास्टर होई नहीं सकता ओ अब मुझे समझ आया बटले जियां को अपनी बेटी के लिए गि कि तुम यू फैमली के यंग मास्टर बनने वाले हो अगर तुमने मुझे पहले बताया हो था तो हमने कब की शादी कर ली होती खेर अभी भी देर नहीं हुई चलो हम अभी शादी कर ले थे यू फैन गुस्से में बोला तुम इसके लायक नहीं हो तो किंकिंग कहने लगी यू फैन मैं गलत थी चलो सब कुछ सुरू से स्टार्ट कर जै मैं तुमसे सच में बहुत प्यार कर दी हो तो यू फैन उसे धक्का मार कर बोला तुम सिर्फ पैसों से प्यार कर दी हो जब मेरे पास पैसे नहीं थे तब तुम मेरी वाइफ नहीं बनना चाती थी तो फिर अब मैं तुम से शादी क्यों करूँ इसके बाद वो मिश्टर शू के पास जाकर कहता है मिश्टर शू पहले में कुछ भी नहीं था कि अब आप मेरी और शूयू के रिलेशनसिक के बारे में फिर से सोच सकते हैं इस पर मिश्टर शू बोले नहीं वो सब मेरी गलती थी इसक हम आपकी जगे पर किसी और को वाँ यंग मास्टर बना कर भेजेंगे जब एक बार सब कुछ सॉल हो जाएगा उसके बाद हम आपकी ट्रू आइडेंटिटी रिवील करेंगे तो यूफैन इस पर हां कह देता है वहीं पार्टी में उन लोगों को पता चलता है कि यूफैन सिर्फ एक सबस्टिटूट था असली यंग मास्टर कोई और है यह सुनकर सभी लोग कहने लगते हैं कि उसने हमें बेवकूफ बनाया इसे उसकी कीमत चुकानी होगी अगले सीन में लीजुई यूफैन के आफिस में जाकर कहती है हमारी कंपनी एक नया इसलिए हमने ये प्रोजक्ट इसे दिया है बाइदावे मैंने नोटिस किया है कि आप बस से ट्रेवल करते हैं इसलिए मैंने आपके लिए एक स्पेशल कार भी ओर्डर कर दिये जिसमें आपके फिंगर प्रिंट भी रजिस्टर करवा दिये गये हैं अब बस आप वहाँ जाकर उसे पिकप कर लेना फिर वो उसे एक बैंक कार देते वे बुली ये यूँ फैमली के यंग मास्टर के लिए है अगले सीन में वह अपने कार पिकप करने के लिए स्टोर में चला जाता है तब है वहां की एक एंपलोई दूसरी लड़की से कहती है शायद यहां कोई क लड़की कहती है अगर अभी नहीं तो आप फ्यूचर में डेफिनेटली कार अफॉर्ड कर पाएंगे आप अभी बस हमें इतना बता दो कि आपको कौन से मॉडल्स पसंद है तब ही लिंग वहां कर बूली शायू तुम इस पर अपना टाइम वेस्ट क्यों कर रही हो इसका जैसा परसंद कभी एक कार अफॉर्ड नहीं कर सकता तुम्हें पता है यह तियान गुरूप का स्टोर है और यहां की सबसे सस्ती कार भी 4000 डॉलर्स किये इस पर यूफैन मुला और सबसे एक्सपेंसिव कार तो शायू से बताती है कि वो कार 40 लाग डॉलर्स किये यह एक यूफैन तुम यह क्या कर रहे हो क्या तुम्हें भी यहां से एक कार खरीदने है तो लिंग यूफैन से बूली अगर तुम कार अफॉर्ड नहीं कर सकते तो प्लीज यहां से चले जाओ और हमारे दूसरे कस्टमर्स का टाइम वेश्ट मत करो यह सुनकर शाव्यू उससे क कहती है हमारे स्टोर का ऐसा कोई रूल नहीं है जो हम उसे कार देखने से रोके तो लिंग उससे डाटते वे बूली शाव्यू क्या तुम्हें दिखाई नहीं देता मिश्टर शेन यहां पर कार खरीदने के लिए और यह लड़का उनका मूड खराब कर देगा फिर लूफ यूफेन तुमने मुझसे कहा था ना कि अगर तुम मुझे सपोर्ट नहीं करते तो आज में कुछ भी नहीं होती लेकिन देखो मुझे तुम इस्टर शेन जैसा वैल्दी बॉइफ्रेंड मिल गया है तो तुमें छोड़ना मेरी लाइफ की सबसे बेंस्ट चोइस थी इसक कर शाव यूस से कहती है यह कार सिर्फ 16,000 डॉलर्स की है आपको इसके लिए 32,000 डॉलर्स देने की कोई जरुवत नहीं इस पर लूफेन कहता है इस ओके मुझे पैसे स्पेंड करना पसंद है फिर वो शेन से बूला अगर तुम्हें एकार चाहिए तो तुम भी इसका प्र तोड़ दूँगा फिर शाव यूस कार्ड को श्वाइप करती है जिससे उन्हें पैसे ट्रांसवर हो जाता है यह देखकर सभी लोग शौक्ड हो जाते है लेकिन तभी शैन कहने लगा पता नहीं इसके पास इतने पैसे कहां से आए जरूर इसने लॉन लिया होगा इस पर कर दो मैं आपके exclusive receptionist बन सकती हूं जहां तक कि मैं वह सब करूँगी जो आप चाते हैं मैं तो आपके साथ night spend भी कर सकती हूं यह सुनका यूफएन बोला मुझे ऐसे लोगों से सकनफ रहत है जो पैसों के लिए अपनी बॉड़ी सैल करते हैं फिर शावयू कहने लगी सर य मैं होब कि तुम future में अपना यही attitude रखो ना कि link की तरह जो दूसरों को नीचा दिखाती है फिर शावयू बोली लेकिन सर अगर आप ये कार मुझे दे देंगे तो आप क्या करेंगे इस पर यूफएन कहता है मेरे पास अपनी कार है ये कहे कर वो वहां की सबसे expensive कार की तर पे नहीं कर पाओगे फिर kinking उससे बोली शेन की salary 10,000 डॉलर से लेकिन फे भी वह इस कार को afford नहीं कर सकता और तुम्हें लगता है कि तुम ही से खरीद सकते हो तो यूफएन कहता है अगर ये अफौर नहीं कर सकता इसका मतलब ये नहीं कि मैं भी नहीं कर सकता इस पर शेन शावयू वहां कर कहती है मिश्टर यू प्लीज ऐसा मत कीजिए इस दुनिया में सिर्फ 10 सूपर कार है और इसमें fingerprint अनलॉकिंग होती है इस कार के लिए पहले सी एक fingerprint रजिस्टर हो चुका है अगर आप इसमें fail होगे तो आप कभी भी एक सूपर कार नहीं खरीद इस पर लूफैन बोला तुम डरो मत ये कार मेरी है इस पर शावयू बोली लेकिन इस कार को तो कल एक लड़की ने ओर्डर किया था ना कि आपने ये सुनकर शैन कहने लगा सुना तुमने इसे किसी वोमेन ने ओर्डर किया था अब ये मत कहना कि वो तुमारी मॉम थी इस पर U-fan बोला और अगर यह का सच में मेरी हूई तो शैन कहता है अकर यह काइर तुमारी हुई तो किंकिं के साथ मैं भी घुतनों पर बैट कर तुम से माफी माईगा लेकिन अगर यह कार तुमारी नेवी तो तुमें मेरे जूते चार्ट कर साफ करने ओंगे यूफेन इसके लिए हां कह देता है और अपने फिंगर्प्रिंट से उस कार को अनलोक कर देता है meglio तो अब वो link को fire कर देता है और फिर शाव्यू से बोला तुमने आज बहुत अच्छा काम किया आज से तुम कार डीलर्शिप की इंचार्ज हो शाव्यू उन्हें थैंक्स कहती है तब ही शैन डायरेक्टर से बोला आप इस लड़के को protect करने के लिए मुझे अफेंड कर रहे हैं शाय और उससे कहता है साथ ही मैं इस store से तुम्हें blacklist कर रहा हूं आज के बाद तुम दुबारा या नहीं आ सकते ये सुनकर शैन गुस्से में कहता है जूमिंग अब तुम देखो मैं क्या करता हूं ये कहकर वो वहां से जाने लगता है लेकिन तब ही डायरेक्टर से रोक कर ब इस पर किंग किंग कहती है मुझे लगता है कि डायरेक्टर को भी पता नहीं होगा कि यूफैन सिर्फ एक सबस्टिटूट था इसलिए उन्होंने उसे प्रोटेक्ट किया लेकिन जब उन्हें पता चलेगा तो डैफिनेटली तुम्हें फिर से मेंबर्सिप दे देंगे इ और मेरा फेई नाम का एक ओल्ड इस्कूल मैट है वो भी वह आने वाला है वो जाओ फैमिली से ब्लॉंग करता है और उसके त्यान ग्रूप के साथ अच्छे कनेक्शन से मैं चाहते हूं कि वो हमारी बिजनिस क्राइसिस में हेल्प करें और मैं तुम्हें भी अपने साथ लिए तो मेरे पैरेंस भी तुम्हारे लिए मान जाएंगे फिर वो दोनों पार्टी के लिए चले जाते हैं अगले सीन में फेई को देखते हैं जो अपने कुछ क्लासमेट्स के साथ खड़ा हुआ था तब भी वहाँ पर एक और लड़का आता है जो कहता है सौरी मैं ट्र ले ये कार मेरी नहीं है लेकिन इसके साथ फोटो लेने में क्या दिक्कत होगी फिर वो सब फोटो लेने के लिए जाई रहे होते हैं कि तब ही वहाँ पर यू फैन आ जाता है तो एक लड़का सुयू से बूला सुयू तुम इतना लेट कैसे हो गई तुमने फेई को कितना वेट करवाया तब ही फेई उसे हाथ पर किस कर देता है इसके बाद सुयू उनको यू फैन से इंट्रिजूस करवाने लगती है लेकिन फेई बूला मुझे औरडिनरी लोगों से बात करने में कोई इंट्रेस्ट नहीं अब सब लोग आई गहे हैं तो चलो हम पार्टी में चलते हैं तभी एक लड़का फेई से कहता है क्या मैं तुम्हारी इस लगजरी कार में बैठ सकता हूं तभी दूसरा लड़का कहता है वो सिप सुयू को उस कार में बिठाएगा फिर फेई उसे कहता है सुयू चलो मैं तुम्हें राइड के लिए ले चलता हूं लेकिन सु एकी कार को अपनी कार बता रहा है, फिर फे कहने लगा, अगर ये कार तुमारी है तो तुम इसे अनलॉक करके दिखाओ, फिर अपने मन में कहता है, भले ही ये कार मेरी नहीं है, लेकिन ये लड़का भी इसका ओनर नहीं हो सकता, यूफेन अनलॉक करने के लिए जाही रहा हो इस पर यूफेन कहता है वो fingerprint से unlock होती इसका मतलब यह नहीं है कि उसकी चाबी नहीं हो सकती तपी सुयू का एक classmate बोला इस लड़के को तो इसकी फ्यांसी ने भी dump कर दिया था क्योंकि इसके पास शादी करने के भी पैसे नहीं थे और यह 40 million की कार का owner होने का दावा कर रहा ह लेकिन उससे वो कार नहीं खुल दी यह देखकर सभी लोग कहने लगे इसका मतलब क्या यह कार सच में तुमारी नहीं है लेकिन फेई बूला वो मैंने यह कार अभी अभी खरी दी है इसलिए मुझे इसका fingerprint sensor नहीं मिला था तभी उसके friends बूले तभी मैं सोचू फेई अप पर और चलू कि किसकी कार है यह कहाए कर वह अपनी चाबी से उसकार चार को स्टार्ट कर देता है और फिर वहां जाकर सच करने के पैसे नहीं थे उसके पासितनी महंगी कार कहा से आई तब यूसका friend कहता है शायद उससे पता होगा कि तुम्हें भी शूद पर प्रेश है इसलिए उसने जान बुझ कर तुम्हें नीचा दिखाने की कोसिस की, ये कोई सूपर कार नहीं बलकि उसके सिमिलर डिजाइन की दूसरी कार होगी, वरना वो के यूज करने के बजाए फिंगर प्रिंट यूज करता, आज उसने हमारा मज़ाक बनाया है, हम सब साथ मिलकर उस स्टेजस बहुत हाई है, तो हमारा उनके साथ डिनर कर पाना पॉसिबल नहीं, लेकिन अगर हमें स्काई टेबल पर बैटने का चांस मिले, तब हम उनके साथ डिनर कर सकते हैं, ये सुनकर एक लड़का बूला, इसकाई टेबल ये क्या है, तो फेई बताता है, आज इस पा पर बिठाया जाएगा, इस पर फेई कहता है, ऐसे लोगों का तो यहाना आलाउट भी नहीं है, ये कहकर यूफेन अपना कार देता है, तो उसकी नेट वर्थ के अकॉर्डिंग उसे अर्थ टेबल पर बैटने का चांस मिलता है, जब सुयू अपना कार देती है, तो उसे साथ लेकर जा रही होती है, लेकिन फेई उसे रोक कर बूला, ये नहीं जा सकता, क्योंकि वो तुम्हारी नेट वर्थ है, इस पर सुयू बोली, यूफेन के साथ मैं अपने आधी प्रॉपर्टी शेयर करूए, फेई शॉक डोकर बूला, क्या तुम दोनों मैरिड हो, सु इसके बाद वो अपना कार्ड वेटर को देता है, और तभी फेई उससे कहता है, अगर सच में तुम्हारी नेट वर्थ मुझसे ज़्यादा हुई, तो हम चारों अपने घुटनों पर बैटकर तुम्हें ग्रेंड पाब बूलेंगे, लेकिन अगर ऐसा नहीं हुआ तो इसके बाद मिला हुआ है, और वो उसे स्काई टेबल देने में हेल्प कर रहा है, इसके बाद मैनेजर उसका कार्ड लेता है, और वो कार्ड देखकर ही शॉक्ट हो गया था, फिर उन्हें बताता है कि ये यू फेमली का एक्स्क्लिजिव कार्ड है, तभी यू फेन उसे ब लेकिन ली कहती है, एक्चुली आज मैं आप लोगों के एंट्रेटेन्मेंट के लिए नहीं आई, बस उस परसन के लिए आई हूँ जो स्काई टेबल पर बैठा होगा, ये कहकर वो स्काई टेबल की तरफ जाने लगती है, तभी फेमली रोकता है, और उसे बताता है कि ये इसलिए उन से कहती है, मिस्टर यू मैं बहुत लखी हूँ कि मुझे आपको वाइन सर्व करने का चांस मिला, अब इसके बाद मिसलिए स्टेज पर जाकर कहती है, आई होप आप लोगे अच्छे से इंजोई कर रहे होंगे, यहाँ पर आएवे सभी लोग आप इसलिए सब सीक्रेटली डोनेट करेंगे, यह सुनकर उन में से एक लड़का बूला, अगर सब सीक्रेटली डोनेट करेंगे तो हमें पता कैसे चलेगा कि हमारे कॉम्पिटीटर्स ने कितना डोनेट किया, ऐसे तो फ़र्ष्ट पॉजिशन पर आना बहुत डिफिकल्ट हो अचानक से मैं तो बहुत नर्वस हो गया हूँ, कि कहीं मैं सबसे लाश्ट ना आजाओं, तो दूसरे लड़का कहता है, फिकर मत करो हमें से कोई भी लाश्ट नहीं आएगा, इसके बाद मिसली रिजल्ट अनाउस करती है, और फे की तीनों दोस्त लाश्ट आते हैं, फिर उन्हें पता चलता है कि उफें ने सबसे ज़्यादा पैसे डोनेट किया है, यह सुनकर वो सभी लड़के शौक ढोकर नीचे गर जाते हैं, और ली से कहता है, मिसली आपको जरूर कोई मिस्टेक हुई होगी, इस पर ली कहती है, मुझे कोई मिस्टेक नहीं हुई, फिर व सबस्टीट हो, तुमारे हिमत कैसी यूफेंली की इन प्रॉपर्टी को डोनेट करने की, यह कहकर वो अपने डैड के पास कॉल लगाता है, जो इस वक्तियान होटल के डैरेक्टर जूमिंग के साथ बैठे हुए थे, उसकी बास सुनने के बाद उसके डैड जूमिंग से कह खावा कर रहा है, तो जूमिंग उनके साथ माँ जाने के लिए कहता है, वहीं दूसी और फेई यूफेंस से बूला, मैंने अपने फादर को सब कुछ बता दिया है, और वो बहुत जल्दी डैरेक्टर जू को लेकर यहां आ रहे हैं, इसलिए अच्छा होगा कि तुम पहल चिलाते हुए कहता है, बस अब बहुत हो गया, अगर तुम अभी के अभी मेरी वाइफ से माफी मांग लो तो मैं तुम्हें जाने दूगा, लेकिन वो माफी मांगने से माना कर देता है, तब ही वहाँ पर फेई की डैड आ जाता है, तो फेई उनके पास जाकर बोला, आप मेरे बेटे को हिट क्यों कर रहे हैं, यंग मास्टर होने का प्रिटेंड वो लड़का कर रहा है, तब ही डैरेक्टर जू उसे भी एक स्लैप मारते हैं, इसके बाद फेई के डैड अपने मन में कहते हैं, डैरेक्टर जू इतने गुस्से में क्यों है, कहीं इस वज़ तुम अपने बेटे से कहो कि वो यंग मास्टर से माफी मांगे, फेई माफी मांगने से मना कर रहा होता है, तब ही उसके डैर उसे एक स्लैप मार देते हैं, और उसके डैर उसे किक मार देते हैं, और इसके बाद गुटनों पर बैटकर यूफेन से माफी मांगते हैं, तब नासिब मुझे मारने की धंकीदी बलकि ये भी कहा कि वो अपना पावर यूज करके मेरी वाइफ को अपने बैट पर ले जाएगा ये सुनकर वो अपने बेटे से भी माफ़ी मांगने के लिए कहते हैं इसके बाद फेई अपने घुटनों पर बैट जाता है और उससे माफ़ मांगने लगते हैं इसके बाद सुयू यूफैन से बोली मेरी क्लासमेर्स तो हैं और यहां रुकने का कोई फायदा नहीं ये कहकर वो उसे वहां से ले जाने लगती है तब ही मिस्टर यू मैं आपकी एक रिक्वेंस्ट पूरी करूंगी ये कहकर वो उसे अपना कार दे द लिए और मैं इस सब में सुयू को भी इनवाल नहीं करना चाहता फिर वो सुयू से बोला क्योंकि मैं यूफैमली के लिए एक इंपोर्टेंट परसन हूं बस यह समझो कि अगर मैं अच्छे से एक्ट करूंगा और लोगों को यकीन दिलाऊंगा कि मैं ही असली यंग सेफ रहेंगे ये कहा कर वह उसे वहाँ से ले जाता है वहां से जाते वे सुयू के पास एक ऌल आता है कॉल कट होने के बाद वो यूफैन से कहती है हमारे नई प्रडुक् prise के साथ अचानक से लोगोंने कांटर्मीनेट कर दिया ये इस का मतलब यह है कि कोई जान-बुझक और हमें टार्गेट कर रहा है सुयू बोली लेकिन अभी इन्वेस्टिगेशन करने का टाइम नहीं है हमें जल से जल कोई नए रिपर्जेंटेटिव ढूनना होगा कल ही हमारा नया प्रोड़क्ट लॉंच होने वाला है अगर हमें कोई रिपर्जेंटेटिव नहीं मिला तो अगर मैंने आपको परिशान किया हो तो सौरी तबी ली कहती है ठीक है ये बताओ कहां आना है तो यूफेन बोला मैं हुआन फिल्म स्टूडियो के फर्स्ट फ्लोर पर हूँ ली कहती है मैं अभी वहाँ दी हूँ अब हम देखते हैं कि उसी फिल्म स्टूडियो में एक ए असिस्टेंट कहता है हम मिस ली का आपके साथ कोई कंपरिजन नहीं तभी वहाँ पर काफी सारे लोग उसकी फोटो क्लिक करने के लिए आते हैं तभी उसका असिस्टेंट एक क्लेनर लेडी को धक्का मार देता है लेकिन यूफेन उसे बचा लेता है इसके बाद वो लीज मैं आकर सीन क्रेट क्यों कर रहे हूं इस पर यूफेन कहता है पहली बात तो मैं कोई फैन नहीं हूं और दूसरी बात मैं यह एक रिप्रसेंटेटिव से मिलने आया हूं अभी अभी तुमने इस क्लेनर लेडी को हिट किया जिस वज़े से उनके पैर में चोट आ गई है त मैं सियान प्लीज मुझे माफ कर दो मेरे ग्रेंटसन का अभी यूनिवर्सिटी में अड्मिशन हुआ है अभी तो मैंने उसकी ट्यूशन की फिस भी नहीं दी तो यूफेन उससे बोला मैं आपको यह सब करने की कोई जुरुत नहीं मैं आपको अपनी कंपने में जौब द इस पर मिसयान कहते हैं तो क्या तुम जानते हैं कि इस स्टूडियो की सबसे फेमस एक्ट्रेस कौन है यूफेन बूला हाँ मैं उन्हें जानता हूं और वो टेफिनेटली मेरी हेल्प करेंगी तब ही मिसयान का असिस्टेंट बूला क्या तुम जानते नहीं कि मिसयान ही य उससे बोला तो तुम आज यहां तक अपनी गंदी ट्रिक्स यूज करके पहुंची हो यह सुनकर उसका असिस्टेंट कहता है तुम्हारी हिम्मत कैसी मिस्यान की इंसल्ट करने की सिक्यॉरिटी दभी वहां पर वहां का चेर्मैन आता है यहां तुम लोग इतना शोर क्यों कर कर देता है यह सुनने के बाद चेर्मैन किसी के पास कॉल करके बोला इंडस्टी के सभी एक्टर्स को ओर्डर दो कि कोई भी सू फैमली का रिप्रेजंटेटिव ना बने वरना वह एक्टर हुआन फिल्म स्टूडियो का दश्मन बन जाएगा इसके बाद मिस्यान उससे कह करना चाहती है अगर तुमारे पास कुछ ज्यादा ही फ्री टाइम हो तो अपनी एक्टिंग स्किल्स इंप्रूव करने पर ध्यान दो यह कहकर वो यूफन को अपने ऑफिस में ले जाती है इसके बाद मिस्यान चेर्मैन से बूली ली उस परसन को अपने ऑफिस में ले डोकर बोला क्या तुम फ्री में रिप्रेजेंट करने वाली हो तो ली कहती है क्योंकि मैंने तुमसे कहा था कि मैं तुमारी एक रिक्वेस्ट पूरी करूंगी इस पर यूफन बोला लेकिन तुमारी कंपनी का क्या उन्हें कैसे जवाब दोगी इस पर ली कहने लगी क्या अगर मैं ये कहूं कि मुझे तुमारे मेरेड होने से कोई फरक नहीं पड़ता फिर वो हसते वे कहती है मैं तो बस मजाक कर रही थी मैंने तुम्हें डराया तो नहीं आज में तुम्हारी हेल्प कर रही हूं उसके बदले में क्या तुम्हें इस साथ शॉपिंग पर चलोगे यूफेन इसके लिए हां कह देते हैं अगले सीन में जब वो दोनों साथ में शॉपिंग पर जाते हैं तो कोई उनके फोटोस क्लिक कर लेता है इसके बाद मिस यान उन फोटोस को लाकर चेयरमेन को देती है फिर चेयरमेन उसे अपने पास खीच लेता है और उससे बोला त फोटोस को देखते हुए कहता है ली तुमने जो मिस्टेक की है तुम्हें उसकी केमत तो चुकानी होगी अगले सीन में एक न्यूज दिखाई जा रही होती है कि फेमस सूपर स्था मिस ली की प्राइवेट लाइफ बहुत खराब है उनका एक वैल्थी बिजनिसमेन के लेकिन देखो तुमने क्या कर दिया इस पर मिस ली कहती है मैं इनुसेंटू फिर डाइरेक्टर सबसे बोला चलो अब डिसकस करते हैं किस मामले को कैसे हैं तो मिस यान कहती है मैं तो सजेश्ट करूंगी कि हमें इसकी एक्टिविटीज को इसस्पेंट कर देना चाहिए य जान बोली तुमारी हिम्मत कैसे है मुझे हिट करने की ली कहती है अगर तुमने फिर से बकवास की तो मैं एक और स्लैप मारूंगी इसके बाद चेयर्मेन कहने लगा एक तुम इस ली ने गलती किया उपर से वो माफ़ी मांगने के लिए भी तयार नहीं लेकिन इसके वज जाने के लिए हम इसके अक्टिविटीज को सस्पेंट कर रहे हैं सभी लोग इस बासे अगरी करते हैं ये सुनने के बाद ली वहां से जाने लगती है लेकिन तब ही यान उसे रोक कर कहती है तुमारी वज़े से कंपनी को बहुत नुकसान हुआ है तो क्या तुम्हें लग इतना आप मुझसे मुआवज़ा मांग रहे हैं फिर लिए उसके पास जाते हुए कहती है ये सब तुमारे रूट बिहेवियर की वज़े से मिसलिया आपने कितनी बार अपनी बौडी सेल करके पे कर सकती हो क्या मैं तुम्हें दो वैल्ती मैंस से इंट्रिडूस कर वा हू अगले सीन में लीजवी यूफैन के पास जाती है और उससे बोली बौस आपने मुझे बुलाया यूफैन कहता है अच्छे से इन्वेस्टिगेशन करो कि इस पूरी स्टोरी के पीछे कौन है मुझे मिस्यान और उस चेयर्मेन की इनफॉर्मेशन लाकर दो और इस पेशलि हम सब आप लोगों से माफी चाते हैं हमने मिस ली की एक्टिविटीज पर्मानेंटली ब्लॉक कर दिये यह सुनकर ली कहती है यह फेक है तब ही न्यूज रिपोर्टर्स उससे कहने लगे हमने सुनाए कि आपने इस पॉजिशन को पाने के लिए अपनी बॉड़ी यूज क के लिए जश्टिस चाहिए चेर्मेन हसते हुए कहता है जश्टिस अगर मैं तुम्हें सब कुछ सच भी बता दू तब भी तुम मेरा क्या बिगाड़ लोगे यूफेन बोला बाहर जाकर ली से माफी मांगो और सब कुछ क्लियर करो इस पर चेर्मेन कहता है तुमारे पास इंडेश्टि में कभी कमबैक नहीं कर पाएगी ये सुनका यूफेन कहता है तुमने अपना लास्ट चांस भी मिस कर दिया अब मैं इस मैटर को खुद हैंडल कर लूगा अगले सीन में उली से मिलने जाता है तो ली उससे कहती है क्या मैंने तुम्हारी कोई गलती नहीं है फिर ली कहने लगी मैंने कभी एक्सपेक्ट नहीं किया था कि मैं पूरी तरह से फेल हो जाऊंगी और मेरा करियर इस तरीके से एंड होगा लेकिन अभी मेरी रेपुटेशन इतनी खराब है कि मैं आपके ग्रूप को रिपर्जेंट नहीं कर सकती तो इसलिए आप किसी और को ढूण लो सौरी मैं अपनी प्रॉमिस फुल्फिल नहीं कर पाई इस पर यूफेन कहता है तुमारी जैसी प्यूर परसन का इस वर्ड में मिलना आसान नहीं है हमारे ग्रूप को तुम ही रिपर्जेंट करोगी तुम फिकर मत करो इस मैटर को मैं आज रात तक सॉल्व कर जी अब उस कंपनी ने मिस लीज से 700 मिलियन का मौवजा मांगा है यह सुनका यूफेन कहता है उसकी कंपनी के सारे शेर्स खरीद लो इसके बार लीज हुई एक कॉल लगाती है और उनसे बोली हान फिल्म स्टूडियो के सारे शेर्स गिरा दो अगले सीन में यान चेयर्मे कर दिया क्योंकि वो कुछ नहीं कर सकता फिर उसे अपने पास खीच कर कहता है कौन सब वो अमारे स्टूडियो को खरीद लेगा ऐसा तो सिर्फ वो तभी कर सकता है जब वो यूफेमली का यंग मास्टर हो लेकिन उसके पास ऐसी कोई क्वैलिफिकेशन नहीं है इसके वो डरते वे बोला ऐसा कैसे हो सकता है अगर स्टॉक मार्केट थोड़ा नीचे भी गिरे तब भी इतना डॉप नहीं होना चाहिए फिर मिस यान कहती है कहीं ऐसा तो नहीं कि उसने त्यान ग्रूप की हेल्प लियो चैर्मैन बोला इंपॉसिबल वैसे भी वो ये सब करके सिर्फ अपनी कबर खोद रहा है खेर तुम फिकर मत करो तुम तो अब सबसे फेमस एक्ट्रेस बनी चुकी हो तो तुम्हें हम किसी ना किसी तरीके से प्रोटक्ट करी लेंगे अगले सीन में लीजुई यूफेन से कहती है उनके स्टॉक प्राइस इस वक्त सबसे नीचे प्रेज़ें लेजुई चलते हैं अगले सीन में हुआन स्टॉडियो का एक एमपलोई डारेक्टर को बताता है कि मिस्टर यूँ आप परसनली यहां क्यों आएं तो यूफेन कहता है तुमारे स्टॉडियो को खरीदने के लिए फेवो उसे कौंट्रेक्ट पेपर देते है और उससे कहता है पांच मिनट के अंदर सभी शेरोल्डर्स की एक मीटिंग अरेंज करवाओ तबी डारेक्टर के पास शेरमेन का कॉल आता है जो उससे कहता है हमारे हुआन फिल्म स्टॉडियो पर कोई जान बुज कर एटेक कर रहा है प्लीज आप जल्दी कोई सॉलूश तबी उसके अंकल उसे एक स्लैप मारता है तो चेरमेन कहता है अंकल आपने मुझे हिट क्यों किया तो अंकल बोले क्योंकि मैंने हाड़ वर्क करके जो करियर बनाया था उसे तुमने बरबाद कर दिया हुआन फिल्म स्टॉडियो को कोई खरीद रहा है ये सुनकर चेरमेन कहता है किसकी उकाते इस स्टूडियो को खरीदने की तबी यूफैन कहता है मेरी उसे वहाँ देखकर वो दोनों शॉक्ट हो जाते हैं फिर यूफैन उनसे बोला चलो मैं अपने आपसे तुम्हें इंट्रियूस करवाता हूं अपसे मैं हुआन फिल्म स्टूडियो का चेर जिसमें चैर्मेन और यान की चैट इनफोर्मेशन दी जिससे इसाबित हो रहा था कि उन दोनों का काफी टाइम से अफेर चल रहा है इसके बाद वांकि सभी एंप्लोई यूफैन से माफ़े मांगते हैं फिर यूफैन उनके पास जाकर बोला तुम दोनों का क्या तब चै सिच्वेशन में मेरी हेल्प कर दो आज के बाद मैं कभी तुम्हें टार्गेट नहीं करूंगी लेकिन ली उसकी हेल्प करने से मना कर देती हैं फिर कुछ सिक्योर्टी गार्स आकर यान को पकड़कर वहां से ले जाते हैं इसके बाद चैर्मेन अपने घुटनों पर पड़कर ले जाते हैं इसके बाद यूफेन सबसे बोला आज से मिस लीस स्टूडियो की नई सीई होगी क्या किसी को इसमें कोई अब्जेक्शन है अगले सीन में वह दोनों वहां से जा रहे होते हैं तब ही उनके पास एक कार आकर रुकती है जिसमें से एक परसन बाहर आ जो उससे बुला मैं तुम्हें अपने आप से इंट्रीउस करवाता हूं मेरा नाम यूसी है और रिलेशन्सिप में मैं तुम्हारा ग्रेट अंकल लगता हूं इसी की 37 ड्रामा की ओपन एंडिंग होती है अगर इसका सीजन टू भी हुआ तो हम उसको जल्दी एक्स्प्ले झाल